नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। शिवराज सिंह चौहान की तबलीगी जमातियों को चेतावनी, कहा 24 घंटे में सामने आ जाएं, नहीं तो कार्रवाई के लिए तैयार रहें। जी हां, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान निजामुद्दीन मरकज से प्रदेश में आकर अभी तक छिपे हुए तबलीगी जमात से जुड़े लोगों के खिलाफ सख्त हो गए हैं। उन्होंने ऐसे लोगों को 24 घंटे का समय दिया है प्रशासन के सामने आने के लिए। शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट कर यह जानकारी दी है। शिवराज सिंह चौहान से पहले पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और दिल्ली पुलिस भी सख्त रुख अख्तियार कर चुकी है। एक ट्वीट में शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रदेश से निजामुद्दीन मरकज में गए हुए सभी नागरिकों और विदेश से आकर मस्जिदों में छिपे हुए व्यक्तियों की पहचान कर सभी को प्रशासन ने क्वारंटीन कर दिया है। इसके बाद भी अगर कोई कहीं पर छुपा हुआ है तो उनसे आग्रह है कि वे अगले 24 घंटे के अंदर प्रशासन को इसकी जानकारी दें। शिवराज सिंह चौहान ने आगे कहा कि ऐसा नहीं करने पर देश और प्रदेश की सुरक्षा को मुश्किल में डालने के आरोप में उन पर प्रशासन द्वारा आपराधिक प्रकरण दर्ज कर उचित कार्रवाई की जाएगी। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने WHO का पैसा रोका, कहा यह संगठन चीन का एजेंट। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के कारण हजारों की संख्या में अपने नागरिकों की जान गंवाने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप इन दिनों बेहद सख्त फैसले ले रहे हैं। इस बढ़ती बीमारी के इलाज में इस्तेमाल होने वाली दवा को लेकर भारत को चेतावनी देने के अगले ही दिन ट्रंप की नाराजगी विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO पर फूट पड़ी है। ट्रंप ने कहा कि वह विश्व स्वास्थ्य संगठन को अमेरिका की ओर से दी जाने वाली पैसों पर रोक लगाएंगे। उन्होंने संगठन पर इस वैश्विक बीमारी के दौरान सारा ध्यान चीन पर केंद्रित करने का आरोप लगाया। ट्रंप ने व्हाइट हाउस में अपने नियमित संवाददाता सम्मेलन में कहा कि हम WHO पर खर्च की जाने वाली राशि पर रोक लगाने जा रहे हैं। हम इस पर बहुत प्रभावशाली रोक लगाने जा रहे हैं। अगर यह काम करता है तो बहुत अच्छी बात होती, लेकिन जब वे हर कदम को गलत कहते हैं तो यह अच्छा नहीं है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है और उसे अमेरिका की ओर से बड़ी धनराशि मिलती है। भाजपा ने कहा, कांग्रेस आरोप प्रत्यारोप की राजनीति में शामिल, sonia gandhi कर रही हैं जनता को गुमराह। जी हां, भाजपा ने आरोप लगाया कि जब देश इस बढ़ती बीमारी से पार पाने का प्रयास कर रहा है, ऐसे वक्त में कांग्रेस खबरों में बने रहने के लिए आरोप प्रत्यारोप की राजनीति कर रही है और पार्टी अध्यक्ष sonia gandhi जनता को गुमराह कर रही हैं। sonia gandhi ने प्रधानमंत्री मोदी को एक पत्र लिखकर सरकार को कई सुझाव दिए थे। इसी पर पलटवार करते हुए भाजपा प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने कहा कि प्रधानमंत्री ने इस संबंध में पहले ही कई कदम उठा लिए हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने जो कदम केंद्र को सुझाए हैं उन पर वह उन राज्यों में अमल करे जहां पर उनकी सरकार है। हुसैन ने कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi और पार्टी नेता राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए कहा कि इस मुश्किल घड़ी में भारत को एकजुट होना चाहिए और इस बढ़ती बीमारी को मात देनी चाहिए। यह आरोप प्रत्यारोप की राजनीति करने का वक्त नहीं है।
पी चिदम्बरम ने कहा, लॉकडाउन पर राज्यों से सलाह ठीक, लेकिन गरीबों को आर्थिक मदद दे केंद्र सरकार। जी हां, भारत में इस बढ़ती बीमारी के मामले 5000 के पार चले गए हैं। लगातार बढ़ते केस के बीच अब सवाल ये है कि क्या लॉकडाउन को बढ़ाया जाएगा। पूर्व वित्त मंत्री और कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने इस मसले पर ट्वीट किया और कहा कि केंद्र के द्वारा लॉकडाउन बढ़ाने का राज्यों से जो सलाह ली जा रही है वह बिल्कुल सही कदम है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने गरीबों को हो रही परेशानी पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं। पूर्व वित्त मंत्री ने ट्वीट किया और लिखा कि जैसा कि मैं लॉकडाउन की वकालत करने वाले पहले लोगों में था, मैं स्वागत करता हूं कि केंद्र सरकार का जो राज्यों से परामर्श कर रही है कि 14 अप्रैल के बाद लॉकडाउन जारी रहना चाहिए या फिर नहीं, उस प्रश्न का उत्तर व्यक्तिगत या क्षेत्रीय हितों पर आधारित नहीं हो सकता है। उत्तर केवल दो सांख्यों पर आधारित होता है कि हर दिन पॉजिटिव मामलों में पूर्ण वृद्धि और कुल वृद्धि दर। इसके अलावा पी चिदम्बरम ने लिखा कि दोनों संख्याएं एक सतर्क और रूढ़िवादी दृष्टिकोण अपनाने की ओर इशारा करती हैं। इस बीच उन्होंने फिर दोहराया कि लॉकडाउन की रणनीति में जो चीज़ गायब है वह गरीबों के हाथों में नकदी। गरीबों के कई वर्ग ऐसे हैं जिन्हें सरकार से एक भी रुपया नहीं मिला है। इस बढ़ती बीमारी के बीच योगी सरकार का ऐलान, पुलिस कर्मियों का होगा 50 लाख रुपए का बीमा। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के कारण देश में 21 दिनों का लॉकडाउन लागू है। केंद्र और राज्य सरकारें बहुत अधिक जरूरी न होने पर घर से बाहर न निकलने की लोगों से अपील कर रही हैं। कानून व्यवस्था की जिम्मेदारी संभाल रही पुलिस के कंधों पर ही लॉकडाउन का अनुपालन कराने का भी भार है। लॉकडाउन का अनुपालन कराने पहुंची पुलिस टीम से बदसलूकी और उनसे लड़ाई झगड़े की खबरें भी सामने आई हैं। ऊपर से इस बढ़ती हुई बीमारी का डर भी अधिक है। ऐसे में अब उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने अब बड़ा फैसला लिया है। योगी सरकार ने पुलिस कर्मियों के लिए 50 लाख रुपए का बीमा कराने का आदेश दिया है। यह जानकारी प्रदेश के अपर मुख्य सचिव अवनीश अवस्थी ने दी है। अवस्थी ने कहा कि इसके लिए लिखित आदेश जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश सरकार ने भी पुलिसकर्मियों को 50 लाख रुपए का बीमा कवर प्रदान करने की घोषणा की है।